हैं। I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आपके class 10th के चार पार्ट है नाखून क्यों बढते हैं, इसका जो है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं और इसका सारांश और लेखक परिचय देखने वाले हैं। इस वीडियो में आपका इस चैप्टर को जो है पूरी तरह से खत्म कर दिया जाएगा, तो पूरा वीडियो को ध्यान से और आपको ध्यान से सुनना है, समझना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे कुछ सारांश है, सारांश यानी इसका शॉर्टकट है, पूरे पाठ का जो है शॉर्टकट है, कुछ इसमें समझाया गया है। जैसे कि यहाँ पे वर्तमान समय में नाखून बढ़ना एक मनुष्य द्वारा उनको काटना नियमित ढंग से गतिमान है। यानी अभी जो है वर्तमान समय की बात कर रहे हैं कि अभी जो है मनुष्य में नाखून जो है बार बार बढ़ता है, उसे काटना जो है हम लोग का ये जो है रेगुलरिटी बन चुका है, यानी ये गतिमान है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग करते हैं। इसका जो है ये पूरा आपका जो है यहाँ पे सारांश दिया हुआ है, तो इसको मैं पढ़ पढ़ के बताऊंगा तो आपका जो है समय बहुत ले पाऊंगा। तो इसके लिए आप लोग अगर इसका पीडीएफ ही आप लोग को दे दूंगा और आप अच्छे ढंग से इसको पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या वहाँ से आपको व्हाट्सअप ग्रुप का भी लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है सारे आपको यहाँ पे समझ सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे नाखून क्यों बढते हैं, ये कहाँ से आया, ये लेखक का ध्यान कैसे गया। तो एक बात करते हैं, ये जो है क्वेश्चन जो है नाखून क्यों बढते हैं, इसमें जो है लेखक को जो है उनके एक छोटी बेटी यानी एक लड़की थी, उनके द्वारा पूछा गया है कि नाखून क्यों बढते हैं, तब जाके लेखक का भी ध्यान गया था वहाँ पे ये बात सही है कि यहाँ पे क्यों बढ़ता है। तो इस तरह से उन्होंने इन पर ध्यान दिए और वो नाखून के बारे में वो एक निबंध दिए, ठीक है। ये एक निबंध है, ये पाठ जो है एक निबंध है, ये बात ध्यान रखिएगा आप लोग, ये निबंध है, तो इसको आप लोग यहाँ पे रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं अच्छे से। चलिए हम लोग ज़्यादा समय नहीं लेंगे, डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे लेखक परिचय की बात करते हैं, ठीक है। अगर आप लोग को लगे कि पढ़ के बताएं और समझाएं तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो यहाँ पर देखिए लेखक परिचय, लेखक परिचय क्या होता है, यानी लेखक के बारे में बताया गया है। देखिए लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं कि जिनको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, देखिए यही है आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, ठीक है, जो कि चश्मे में हैं, देख रहे हैं, ये अपने बिहार के ही थे, ठीक है, बिहार के यहाँ क्या कहते हैं यूपी के, सॉरी यहाँ पे उत्तर प्रदेश के थे। ये देखिए इस पाठ लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म 1907 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इनका जन्म जो है 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश यानी यूपी जिसको बोला जाता है, यूपी के छपरा बलिया यानी आरत दुबे में हुआ था, छपरा में हुआ था, ठीक है। छपरा बलिया पूरा नाम इसलिए दिया जाए गया है यहाँ पर क्योंकि छपरा जो है एक अपने बिहार में भी है, ठीक है। तो इस इसकी प्रमुख रचना जो है अशोक के फूल, बाणभट्ट की आत्मकथा, पृथ्वीराज रासो, अनामदास का पोथा, सूर साहित्य एवं कवि है। यानी देखिए ये सब आपको कुछ याद रखना होगा इसमें से कि इनकी प्रमुख रचना रचना क्या है। तो आपको एक ये याद रखना होगा अशोक के फूल जो है सो इन्हीं का हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जो है रचना है। एक आपको याद रखना होगा इसमें कहाँ गया यहाँ पे अनामदास का पोथा, ठीक है। ये दो है काफ़ी इनकी रचना जो है इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है। याद रखिएगा ये पाठ जो है एक निबंध है, ठीक है। तो हम लोग अब ज़्यादा समय नहीं लेंगे, यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं क्या है आपका कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक के आगे कैसे उपस्थित हुआ। तो चलिए हम लोग इसका देख लेते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन का। साथियों यहाँ पे पहला क्वेश्चन है नाखून क्यों बढ़ते हैं। पाठ का यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक के सामने कैसे उपस्थित हुआ। तो चलिए इसका आंसर, तो दोस्तों उनका आंसर हो जाएगा कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन लेखक के सामने कैसा आया। तो यहाँ पर देखिए आप लोग को ऊपर ही कुछ बताए थे कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह प्रश्न लेखक के सामने जो है तब उपस्थित हुआ जब उसकी छोटी बेटी ने लेखक से पूछा कि पिताजी नाखून क्यों बढ़ते हैं। तो उस समय इनका ध्यान भी आकृष्ट हुआ कि बात सही है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, और इस पर इन्होंने जो है एक निबंध के रूप में जो है ये एक कविता मतलब सॉरी यहाँ पे कहानी निबंध लिखे जिसका नाम है नाखून क्यों बढ़ते हैं। तो I hope आप लोग पहला क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो गया होगा। यहाँ पे दो नंबर क्वेश्चन के बढ़ते हैं हम लोग। दो नंबर क्वेश्चन है आपका, देखिए ये सारे क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है। चलिए आप लोग सारे वीडियो को, सारे लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर अभी तक लाइक नहीं, लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। चलिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है, बढ़ते नाखूनों द्वारा प्रकृति मनुष्य को क्या याद दिलाती है, यानी नाखून जो है बढ़ते हैं ये हम लोग को यानी मनुष्य को प्रकृति मनुष्य को क्या याद दिलाती है, यानी जो है क्या याद दिलाती है। देखिए बढ़ते नाखून जो है द्वारा प्रकृति मनुष्य को याद दिलाती है अपनी पाशवी प्रवृत्ति को, ठीक है, पशु प्रवृत्ति को याद दिलाते हैं कि हमारे पूर्वज जो है लाखों वर्ष पहले यानी पूर्व जो है लंबी लंबी नाखूनों का उपयोग करके अस्त्र के रूप में करते थे और अपने जो है भोजन पकड़ते थे या फिर अपने जंगली जानवरों से यानी जन जानवरों से अपनी रक्षा करते थे। तो इस तरह से हमारे नाखून जो है हमारी पशु प्रवृत्ति यानी पशु प्रवृत्ति यानी जानवर पशु प्रवृत्ति को याद दिलाती है। सिंपल बात, ये आंसर एकदम सटीक है, एकदम याद हो जाने वाला है सुनकर, ठीक है। तो I hope आप लोग इसको लिख भी सकते हैं, इतना देर तक आपके स्क्रीन पर दिखते रहता है तो आप लोग लिख सकते हैं। आओ आप लोग को बता दें कि रोटेट करके आप लोग देखिएगा तो मोबाइल को रोटेट करके इस रूप में देखिएगा तो आपको अच्छा से ये दिख जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पे तीन नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ देते हैं। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन आप लोग के सामने यहाँ पे दिख रहा है कि लेखक द्वारा नाखूनों का को का अस्त्र के रूप में देखना कहाँ तक संगत है, यानी लेखक जो है नाखूनों को अस्त्र के रूप में देखता है ये कहाँ तक संगत है, यानी ये बात कहाँ तक सच है। तो चलिए देखिए देखते हैं यहाँ पर क्या लेखक द्वारा नाखून को अस्त्र के रूप में देखना मेरे अनुसार यानी जो है हम लोग के अनुसार बिल्कुल संगत बात है कि बिल्कुल सही है, अस्त्र के रूप में यानी हथियार के रूप में वो देखते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। हम लोग सभी यहाँ तक लेखक के साथ है यानी सहमत है कि हम लोग का नाखून जो था पहले के लोगों के लिए अस्त्र था, एक तरह से शिकार करने का एक हथियार था, ठीक है। मेरे अनुसार जो बिल्कुल संगत, ये बात जो है बिल्कुल सही है, क्योंकि जब हमारे पूर्वज जंगलों में पशु की भांति रहते थे यानी जब रहते थे तो उनके नाखून के द्वारा ही उनका रक्षा होता था, उन्हीं से वह जो है हिंसक प्राणी यानी जीव जंतु से सुरक्षा के लिए वो अपने नाखून का उपयोग करते थे। अतः नाखून के लिए एक अस्त्र था, नाखून उनके लिए एक अस्त्र था। ये कहाँ तक संगत था? तो देखिए ये उसी उम्र तक यानी उसी पूर्वज के जो था उसी एज युग तक जो है ये जो है संगत था। बाकी अभी के जो है अभी तो इतना हथियार हो गया है, मनुष्य ने इतना डेवलप कर चुके हैं कि अभी हथियारों की कमी नहीं है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं बार बार नाखून को काटते रहते हैं। तो ये सारी बातें भी होगा, सारी चीज़ सुनकर याद रखिए। अब देखिए चार नंबर क्वेश्चन है और आप लोग का शायद इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, और क्वेश्चन है आप लोग उसका उसका भी दे देंगे आपको आंसर पीडीएफ के रूप में, उतना तो यहाँ पे बताना संभव नहीं है और टाइम भी ज़्यादा लग जाएगा। तो यहाँ पे मात्र आपको चार जो है इंपॉर्टेंट था इसका, जो कि वो दे रहे हैं आप लोग को। यहाँ पे है मनुष्य बार बार नाखून क्यों काटता है। देखिए मनुष्य जो है बार बार यानी हमेशा अपने नाखून को क्यों काटता है, तो ध्यान दीजिएगा। लेखक के अनुसार मनुष्य बार बार नाखून काटता है क्योंकि वह अपनी पाशविक प्रवृत्ति को भुलाना देना चाहता है, यानी वो चाहता है कि मैं अपने पशु प्रवृत्ति यानी जानवर वाले लक्षण का जो है सो छोड़ देना है, त्यागना चाहता है, इसलिए मनुष्य बार बार नाखून को काटता है। और सिंपल सी बात है ये है कि सफाई के दृष्टिकोण से तो सिंपल बात जो है अभी के जो लोग है सिंपल सफाई के दृष्टिकोण से भी नाखून काटते हैं। तो पहला स्टेप आप लोग ये लिख सकते हैं, क्योंकि इसलिए कि हम लोग सफाई के अभी जो है ये बहुत सारे कम लोग जानते हैं कि हम लोग पशु प्रवृत्ति को छोड़ रहे हैं, ठीक है। सिंपल करते हैं कि इसमें गंदगी रहता है जिसको साफ करो जिससे कि बीमारी नहीं फैलेंगे। तो इस तरह से आप सफाई के दृष्टिकोण से भी नाखून काटते हैं को काटना आवश्यक है, क्योंकि हमारे शरीर में कई बीमारियां नाखून के कारण ही उत्पन्न होते हैं। तो इस तरह से नाखून काटा जाता है। तो दोस्तों इस तरह से आपका चार क्वेश्चन था इस चैप्टर का, और चारों क्वेश्चन आपको बता चुके हैं यहाँ पर। तो फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में आपका अगला चैप्टर लेकर। ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो काफ़ी नॉलेजफुल था। अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ आप लाइक करना मत भूलेगा। अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। इसी पर आपको लाइव भी मिलते रहता है पर डे शाम को और सुबह को, तो आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। तो मिलते हैं।